सीमा हैदर के बाद एक और पाकिस्तानी महिला शादी करने के लिए भारत पहुँच गई है कराची के रहने वाली जावेरिया खानम आज बागा बॉर्डर के रास्ते भारत पहुची उनके बंगेतर समीर खान ने बागा बॉर्डर के पास उनका स्वागत किया और फूलो का गुल्दस्ता भेट किया वो अपने पात साल पुराने प्रेमी समीर खान से शादी करेंगी सोशल मीडिया पर इसका वीडियो अप्तेजी से वाइरल हो रहा है भारत पहुचने पर जावेरिया ने अपनी प्रतिक्रिया भी दी है भारत पहुचने पर जावेरिया खानम ने मीडिया से बाचीत में कहा कि मैं भारत सरकार का शुक्रिया आदा करती हूँ हम पाच साल से एक दूसरे को जानते है भारत के वीजा के लिए हम काफी समय से कोशिश कर रहे थे मैं बेहत खुश हूँ मैरिज वीजा को लेकर भी प्रक्रिया होनी चाहिए रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत सरकार ने उन्हें 45 दिनों का वीजा दिया है कपल साल 2024 में शादी के बंधन में बंधेंगे वे दोनों पिछले 5 सालों से रिलेशन्शिप में है दोनों की पहले ही मंगनी हो चुकी है जनवरी 2024 में दोनों की शादी होने की संभावना है दोनों की शादी कॉलकता में होगी इससे पहले महिला ने वीजा के लिए अपलाई किया था तो वो कैंसल कर दिया गया था इसके बाद दोनों के परिवार हताश हो गए लेकिन महिला ने दोबारा वीजा अपलाई किया समीर ने बताया मैं काफी खुश हूँ कि मेरी मंगे तर भारत आ रही है हम जल्द ही निकाह कर लेंगे 45 दिन के बाद हम वीजा एक्स्टेंड के लिए आवेदन करेंगे जब जावेडिया का वीजा कैंसल हुआ था तो हम दोनों के परिवार काफी परेशान हुए थे लेकिन अब जावेडिया को वीजा मिल गया है तो हम काफी खुश है एबी पी गंगा खबर आपकी जबापकी